Hello students, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं आपकी गणित विषय की कार्य पत्रिका संख्या 39 के बारे में, और जो ये है कक्षा 7 की आज की तिथि 17/12/2021। यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। पर इसके पहले बता दूं, आप सभी डेली और वीकली दोनों तरीके से विन हो सकते हो बहुत सारे प्राइसेस को। लास्ट वीक अप्रॉक्स 25 बच्चों ने जीता था यहाँ से प्राइस, तो आप भी जीत सकते हो। उसके लिए बस आपको करना क्या है, वीडियो को लाइक, चैनल को कर लेना है subscribe, फुल वीडियो को वॉच करते हुए कमेंट करना है, साथ ही साथ इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करना है। बेटा जो ये काम करेगा, ठीक है, उनमें से 3 बच्चों को हम चॉइस करेंगे जिनके कमेंट हमें बेस्ट लगेंगे, उन्हें डेली विनर बनाया जाएगा। साथ ही साथ जो ये पूरे वीक काम करेगा उसे वीकली विनर भी बना दिया जाएगा, जो क्या है संडे को अनाउंस होता है। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। प्रज्ञिक ज्यामितीय त्रिभुज एस ए एस। आइए याद करते हैं, त्रिभुज की रचना करने से पहले हमें हमेशा एक डैश खींचना होता है। तो क्या खींचना होता है बेटा? रफ त्रिभुज, ठीक है, लिखिएगा रफ त्रिभुज, ठीक है। इसके बाद अगला देखिए प्रश्न क्या कहा गया है, हम एक त्रिभुज की संरचना कर सकते हैं यदि हमें डैश दिया गया हो। तो चलिए इसको जो है मैं लास्ट कार्य पत्रिका में आपका आया है मंडे को, उसमें से ही इनके आंसर्स मैं आपको लिखवा देता हूँ। तो बेटा इसका आंसर हो जाएगा पॉइंट नंबर 1, 3 भुजाएं, ठीक है। पॉइंट नंबर 2, कोई दो भुजा और एक क्या है कोण। पॉइंट नंबर 3 आप इसमें लिखिएगा कोई दो कोण और एक भुजा। और पॉइंट नंबर 4 लिखिएगा कि समकोण त्रिभुज के कोण तथा उसकी भुजा जो है हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बेटा आगे देखिए क्या कहा गया है, त्रिभुज की संरचना अब दो भुजाओं के लंबे और लंबाई और उनके बीच के कोण को ज्ञात, उनके बीच के जो कोण है उनका माप ज्ञात हो तो आप कैसे बना सकते हो। यानी कि दो लंबाई, दो भुजाएं आपको दी गई होंगी और एक कोण दिया गया होगा उनके बीच का, तो उसे अगर पता हो तो आप कैसे त्रिभुज का निर्माण करोगे। तो सबसे पहले एक रफ स्केच बनाना है आपको। उसके बाद क्या करना है, एक भुजा खींच देनी है और दूसरी भुजा को क्या करना है, चांदे से आप क्या करोगे, चांदे या प्रकार की सहायता से कोण का मापक बनाओगे वहाँ। उसके बाद जिस पर आपने कोण का माप बनाएगा उतनी लंबाई के दूसरी भुजा की लंबाई के बराबर का एक चाप खींच देना है और उसके बाद उनको मिला देना है। तो आइए प्रश्न के सहारे इसको समझने का प्रयास करते हैं। उदाहरण के रूप में देखिए एक त्रिभुज पी क्यू आर दिया गया है जिसकी संरचना इस प्रकार है। पी क्यू आपको 3 सेंटीमीटर, क्यू आर पाँच पाँच फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर दिया गया और आपसे कहा गया पी क्यू आर जो है इसमें एंगल जो क्यू है वो 60 डिग्री है। तो सबसे पहले एक रफ स्केच, सबसे पहले आपको क्या करना है, एक रफ रेखा चित्र त्रिभुज बनाना है, ठीक है, जो इस तरीके से बना लेंगे आप। फिर दूसरे स्टेप में क्या करना है आपको, देखिए दूसरा स्टेप नीचे लिखा है ना, यहाँ पर देखिए पाँच पाँच फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर लंबा रेखाखंड क्यू आर बनाइए। तो इसी तरीके से आप क्या कर लोगे, क्यू आर बनाओगे। तीसरे में क्या करोगे, तीसरे में बेटा आप करोगे ये कि जो क्यू है उसका कोण 60 होना चाहिए, तो 60 डिग्री का एक क्यू पर कोण बनाओगे और उसे क्यू एक्स नाम दे दोगे। इसके बाद क्या करना है, क्यू पॉइंट को माप कर क्या करिए, 3 सेंटीमीटर का चाप लगाइए और उसे क्या है पॉइंट पी मान लीजिए। अब देखिए क्या करा गया, यहाँ से क्यू पॉइंट से एक चाप लगाया गया जो 3 सेंटीमीटर का है और पॉइंट पी हो गया। इसके बाद देखिए चौथे, पांचवें और अंतिम में क्या करा गया, इस क्यू पी पॉइंट को क्या करा गया, आर से मिला दिया गया और यही क्या हो गया आपका त्रिभुज हो गया। एक अभ्यास के लिए आपको भी दिया गया एक त्रिभुज है जो एच यू टी खींचा गया है, जिसमें एच यू जो है 5 सेंटीमीटर का है, यू टी जो है 2.5 सेंटीमीटर है और जो है एच यू टी जो है आपका 60 डिग्री का होगा। तो चलिए आइए इसको हल करते हैं, ठीक है। सबसे पहले आप क्या करोगे, सबसे पहले एक रफ डायग्राम बनाओगे। यहाँ इस तरीके से रफ डायग्राम बना देना, इसे यू देना, इसे यू बोल देना, इसे एच बोल देना और इसे टी बोल देना, ठीक है आप। इसके बाद क्या करोगे बेटा, इसके बाद आप क्या करोगे, देखो दूसरा स्टेप आपका क्या होगा, दूसरे स्टेप में 5.5 की जगह पे आप क्या करोगे, 5 सेंटीमीटर यहाँ लिख दो, ठीक है। आपको क्या करना है बेटा, 5 सेंटीमीटर लंबी एक रेखा खंड खींचनी है जो क्या होगी, एच यू होगी, ठीक है। तो एक एच यू बना लो। तो देखो यहाँ पर आओगे, एक क्या करोगे, 5 सेंटीमीटर की रेखा खंड खींचोगे जो क्या हो जाएगी, एच यू हो जाएगी और ये कितनी है, 5 सेंटीमीटर है। इसके बाद क्या करोगे बेटा, अगला तीसरा देखो स्टेप क्या है, क्यू की जगह पे आप मान लो यू पर क्या करोगे, यू, यू की जगह पे 60, यू पर क्या करोगे, 60 डिग्री का कोण बनाओगे, जिसे क्या कहोगे, जिसे आप यू एक्स कहोगे, क्या कहोगे, यू एक्स कहोगे, ठीक है। तो आप मान लो यहाँ पर क्या है, 60 डिग्री का कोण बनाओगे, ये यू हो जाएगा, ये एच हो जाएगा और ये यू एक्स बन जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगला क्या पॉइंट होगा, अगला पॉइंट ये होगा कि आपको यू से क्या करना है, केंद्र मानकर तीन, आपको क्या करना है, 3 सेंटीमीटर की जगह पे दो, टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का एक त्रिज्या का चाप लगाना है, जो किस पर होगा, जो आपका होगा किस पर, यू एक्स पर होगा। और ये क्या है, बिंदु क्या कहलाएगी, जो चाप लगेगा वो बिंदु क्या बन जाएगी हमारी, टी बन जाएगी, ठीक है। क्या बन जाएगी, टी बन जाएगी। तो हम यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, यू, ये एच हो जाएगा, ये 5 सेंटीमीटर हो जाएगा, ये 2.5 सेंटीमीटर हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा बेटा, टी हो जाएगा पी की जगह पे, ठीक है। इसके बाद क्या करोगे, इसके बाद देखो आखिरी में क्या करना है, इसको देखो, इसको क्या करना है, आपको एच टी को मिला देना है और एच टी मिलाने के बाद आपका जो है यू एच यू टी जो है आपका ट्रायंगल बन जाएगा, ठीक है। तो आगे आपकी कार्यपत्रिका होती है यहीं समाप्त। पर इसके पहले एक बार चलिए मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ रफ डायग्राम बना के फिर से, ठीक है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, 2.5 हो जाएगा और ये 5.5 हो जाएगा, ठीक है। आपका कुछ ऐसा डायग्राम दिखेगा। तो आगे आपकी कार्यपत्रिका होती है यहीं समाप्त। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल subscribe करना, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। धन्यवाद बच्चों।